Jai Hind. Good morning students. Today we are going to start chapter number 19 Euglena viridis. Okay. Euglena is a typical example of Flagellata and Mastigophora. It is phytoflagellate. Euglena is plant-like with chlorophyll bearing plastid. The chloroplast or chromatophore or animal like with no plastid. Okay. जैसे कि आप जानते हैं कि यूग्लिना जो है फाइलम प्रोटोजोआ का एनिमल है, क्लास इसकी फ्लैजिलेटा है, ठीक है। यूग्लिना जो है एनिमल में इसमें क्या है कि क्लोरोप्लास्ट प्रेजेंट होता है, ओके, और ये फोटोसिंथेसिस के द्वारा अपने फूड को सिंथेसाइज करता है, ठीक है। अब यूग्लिना में क्या है, सेल वॉल जो होती है इसके अंदर नहीं होती, इसमें मूवमेंट भी होता है। तो इसमें जो है ये प्लांट के करेक्टर नहीं है कि प्लांट में क्या होता है, तो इसमें क्या होता है कि अगर अपन इसको लॉन्ग टाइम तक इसको डार्क में रखा जाए तो इसका क्लोरोप्लास्ट जो है डिसअपियर हो जाता है और इसमें जो है पिगमेंट जो है उसके अंदर नहीं पाया जाता है, ठीक है। समझ में आ गया कि कुछ स्पीशीज जो है उसकी उसमें पिगमेंट जो है नहीं पाया जाता है, इसलिए जो जूलॉजिस्ट थे उन्होंने यूग्लिना को फाइलम प्रोटोजोआ के फ्लैजिलेटा मैस्टिगोफोरा जो क्लास है उसके अंदर इसको रखा था, ठीक है। समझ में आया कि यूग्लिना में क्या है कि कुछ कैरेक्टर्स जो हैं प्लांट्स के हैं और कुछ कैरेक्टर इसमें एनिमल के हैं। प्लांट की जैसे ये क्या करता है, फोटोसिंथेसिस करता है, जबकि इसमें मूवमेंट पाया जाता है और वो मूवमेंट किसका, प्लांट का करेक्टर नहीं है, ठीक है। इसलिए इसको यूग्लिना को connecting link between plants and animal, कि यूग्लिना को प्लांट्स एंड एनिमल के बीच की कनेक्टिंग लिंक जो है इसको माना जाता है। अब देखिए इसका क्लासिफिकेशन है कि फाइलम प्रोटोजोआ का एनिमल है ये, ठीक है, कि फाइलम प्रोटोजोआ है, सब फाइलम सार्कोमेस्टिगोफोरा है, सुपर क्लास मैस्टिगोफोरा है, क्लास फाइटोमेस्टिगोफोरा है, ऑर्डर इसका यूग्लिनिडा है, जीनस यूग्लिना और स्पीशीज जो है विरिडिस है। ओके, हैबिट एंड हैबिटेट देखिए इसमें कि यूग्लिना जो है एक्वेटिक एनिमल है, फ्री लिविंग है, सॉलिटरी एनिमल है, फ्रेश वाटर पूल पॉन्ड और इनमें ये पाया जाता है, ठीक है। और इसमें यूग्लिना में क्या होता है कि क्लोरोप्लास्ट जो फोटोसिंथेटिक पिगमेंट होता है इसके अंदर पाया जाता है। अब इसकी देखिए शेप स्ट्रक्चर, स्ट्रक्चर में शेप एंड साइज की स्मॉल माइक्रोस्कोपिक ऑर्गेनिज्म है इसमें, और इलोंगेटेड फ्यूमीफॉर्म और spindle shape body with blunt anterior end and pointed posterior end. Middle part is somewhat wider, कि मिडल पार्ट जो होता है थोड़ा सा ब्रॉड होता है इसका, ठीक है। इसमें पेलिकल प्रेजेंट होती है कि इसकी बॉडी जो होती है एक थिन टफ फ्लेक्सिबल मेम्ब्रेन के द्वारा कवर्ड होती है जिसको पेलिकल कहा जाता है, ठीक है। समझ में आ गया। अब इसमें देखिए इसके बाद इसमें जो होता है कि रिजर्वर इसमें प्रेजेंट होता है कि यूग्लिना जो है <clears throat> कि यूग्लिना में क्या होता है कि यूग्लिना में है ना, इसमें इसकी बॉडी जो होती है कैसी होती है, फ्लास्क शेप्ड होती है, ठीक है, फ्लास्क शेप्ड होती है। इसका एंटीरियर पार्ट जो होता है ब्लंट होता है और इसमें माउथ प्रेजेंट होता है। माउथ जो होता है इसका वो क्या कहलाता है, साइटोस्टोम कहलाता है, ठीक है, कि इसका माउथ जो है साइटोस्टोम कहलाता है। और साइटोस्टोम जो होता है एक साइटोफेरिंग्स, ठीक है, कि साइटोफेरिंग्स से एक रिजर्वर में खुलता है। समझ में आ गया कि साइटोफेरिंग्स, साइटोफेरिंग्स जो होता है रिजर्वर में खुलता है। समझ में आ गया। अब देखिए इसके बाद ये इसका स्ट्रक्चर है यूग्लिना का। अगर अपन यूग्लिना का स्ट्रक्चर देखें तो आपको दिखाई देगा कि ये इसका एंटीरियर ब्लंट एंड है, सॉरी ब्लंट एंड है ये। इसमें यहाँ पर इसके ये माउथ साइटोस्टोम प्रेजेंट होता है। साइटोस्टोम जो है साइटोफेरिंग्स में खुलता है। ये इसमें स्टिग्मा प्रेजेंट होते हैं। ये फोटोसेंसरी ऑर्गन के रूप में फंक्शन करते हैं ये, ठीक है। इसमें ये फ्लैजिलम जो है इसके अंदर प्रेजेंट होता है, ठीक है। और ये साइटोफेरिंग्स जो है रिजर्वर में, ये रिजर्वर, ठीक है, प्रेजेंट होता है। इसमें कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल्स पाई जाती हैं। पेलिकल, ये इसकी आउटर कवरिंग जो होती है पेलिकल आउटर कवरिंग होती है। और फ्लैजिलम जो है जिससे डेवलप्ड होता है बेसल ग्रेन्यूल या ब्लेफेरोप्लास्ट से फ्लैजिलम का डेवलपमेंट होता है। और इसके अंदर साइटोप्लाज्म जो होता है प्रेजेंट होता है, ठीक है, समझ में आ गया। अब देखिए इसमें साइटोप्लाज्म प्रेजेंट होता है, पेलिकल जो होती है साइटोप्लाज्म को कवर करती है। साइटोप्लाज्म जो होता है टू जोन्स में डिवाइड होता है। First is the ectoplasm and second is the endoplasm. And ectoplasm होता है आउटर होता है, क्लियर होता है, dense narrow peripheral zone containing microtubules and muciferous bodies. Endoplasm inner granular and more fluid like central zone containing the nucleus and several type of inclusion. Okay, इसमें नेक्स्ट इसमें न्यूक्लियस प्रेजेंट होता है। न्यूक्लियस होता है सिंगल न्यूक्लियस जो होता है इसके अंदर पाया जाता है, लार्ज होता है, स्फेरिकल या ओवल शेप्ड होता है ये, ठीक है, समझ में आ गया। इसके बाद देखिए इसमें कि इसमें एंडोप्लाज्मिक इंक्लूजन, कि इसमें एंडोप्लाज्मिक जैसे क्रोमेटोफोर्स या क्रोमेटोप्लास्ट जो होते हैं इसके अंदर पाए जाते हैं। कि यूग्लिना में क्या होता है कि इसमें सेल के बीच में जो न्यूक्लियस प्रेजेंट होता है, न्यूक्लियस के चारों ओर, कि न्यूक्लियस के चारों ओर इसमें क्या होता है क्लोरोप्लास्ट से क्रोमेटोफोर प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। और इन क्लोरोप्लास्ट में क्या प्रेजेंट होता है, इसमें क्लोरोप्लास्ट में क्लोरोफिल इनमें पाया जाता है, ठीक है। क्लोरोफिल जो होता है वो क्लोरोफिल ए, बी और कैरोटीन बी के फॉर्म में प्रेजेंट होता है। और ये जो क्रोमेटोफोर है ये यूग्लिना में स्टार लाइक अरेंज रहते हैं, ठीक है, समझ में आ गया आपको कि ये जो क्लोरोफिल होता है वो स्टार के रूप में जो है अरेंज रहते हैं और इसे क्या कहा जाता है, इसे पायरेनोफोर इसको कहा जाता है। ठीक है, समझ में आ गया आपको कि इसको क्या कहता है, पायरेनोफोर इसको कहा जाता है। ठीक है, पायरेनोफोर जो होता है एक पायरेनॉइड प्रोटीन के द्वारा कवर्ड रहता है। ठीक है, पायरेनोफोर किसके द्वारा, पायरेनॉइड प्रोटीन के द्वारा कवर्ड रहता है। और पायरेनॉइड के दोनों साइड पर जो होती है पैरामाइलम जो होती है उसकी सेमिल्यूनर स्ट्रक्चर जो होती है ना इसके अंदर प्रेजेंट होती है। ठीक है, समझ में आ गया कि पैरामाइलम की दोनों साइड जो होती है पायरेनॉइड, पायरेनॉइड के दोनों साइड पर पैरामाइलम प्रेजेंट होता है। पैरामाइलम क्या होता है, पैरामाइलम ए पॉलीसैकेराइड। ओके, पैरामाइलम क्या है, पॉलीसैकेराइड है। समझ में आ गया आपको। अब यूज में देखिए पैर यूग्लिना में ये स्टिग्मा बताया मैंने आपको कि स्टिग्मा अपन ने डायग्राम में देखा था अपन ने कि स्टिग्मा जो होते हैं आई स्पॉट होते हैं और ये reservoir on side opposite contractile vacuole present होते हैं, कप शेप्ड होते हैं ये। ठीक है, इसमें <clears throat> ये हेमेटोक्रोमिन सॉरी ये फॉर्म किससे होते हैं, haematochrome at is sensitive to light. ठीक है, किस लाइट के प्रति सेंसिटिव होते हैं। अब इसमें देखिए साइटोप्लाज्मिक इंक्लूजन, कि इसके साइटोप्लाज्म में सेल ऑर्गेनिल्स जैसे endoplasmic reticulum, Golgi body, mitochondria, ribosome ये इसमें प्रेजेंट होते हैं और एसके एंडोप्लाज्मिक क्लोरोप्लास्ट भी पाए जाते हैं। इसके बाद देखिए कि इसमें फ्लैजिलम प्रेजेंट होता है, एंटीरियर यूग्लिना के एंटीरियर एंड पर फ्लैजिलम होता है, थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर के रूप में प्रेजेंट होता है। ठीक है, और ये इसके साइटोस्टोम से बाहर की साइड पर निकला हुआ दिखाई देता है। ठीक है, समझ में आ गया। अगर इसमें two flagella arises from two tiny granules the kinetosomes उनको या ब्लेफेरोप्लास्ट इसको कहा जाता है। ठीक है, अब इसमें देखिए ये इसको आपको स्ट्रक्चर दिखा रखा है कि फ्लैजिलम जो होते हैं उसमें नाइन प्लस टू अरेंजमेंट जो होता है वो इसके अंदर पाया जाता है। सीलिया का स्ट्रक्चर पढ़ चुके हैं कि सीलिया के समान ही फ्लैजिलम का स्ट्रक्चर होता है। इसमें एक सेंट्रल जो होती है एक्सोनीम जो होती है उसका बना हुआ होता है ये। ठीक है, और इसके चारों ओर जो होता है प्रोटोप्लाज्म जो होता है इसके अंदर प्रेजेंट होता है। और इसमें एक्सोनीम जो होती है ना वो इसमें लॉन्गिट्यूडनल फाइबर्स की बनी हुई होती है। और इसमें नाइन देखिए ये नाइन तो होते हैं पेरिफेरल, नाइन पेरिफेरल होते हैं और टू सेंट्रल फाइबर जो होते हैं इसके अंदर प्रेजेंट होते हैं। तो इसमें नाइन प्लस टू अरेंजमेंट जो है फ्लैजिलम का वो पाया जाता है। ठीक है, और फ्लैजिलम का जो डेवलपमेंट होता है वो किससे होता है, ब्लेफेरोप्लास्ट से इसका डेवलपमेंट होता है। तो यूग्लिना में ये देखिए आपको फ्लैजिलम का टीएस अपन को दिखा रखा है, इसमें ये टू सेंट्रल फाइबर्स प्रेजेंट है, नाइन इसमें पेरिफेरल फाइबर्स प्रेजेंट हैं, ये इसमें। ठीक है, ये आउटर शीट के द्वारा ये कवर्ड है, ये इनर शीट जो होती है डबल होती है। ठीक है, समझ में आ गया। अब देखिए इसमें जो लोकोमोशन होता है यूग्लिना में लोकोमोशन जो है किसके द्वारा किया जाता है, फ्लैजिलर मूवमेंट। कि टू टाइप का लोकोमोशन जो है इसके अंदर आता है, एक होता है flagellar movement and second is the euglenoid movement. Flagellar movement जो किया जाता है फ्लैजिला के द्वारा किया जाता है। ठीक है, और इसमें ये स्विमिंग जिसे कहते हैं ना कि स्विमिंग के समय कि इसमें highly contractile flagellum which attacks as locomotory organ. During swimming flagella is directed oblique backward towards the side bearing the stigma. Okay, कि इसमें जैसे अपन ने आपने पैरामीशियम में पढ़ा था कि पैरामीशियम में क्या होते हैं, टू टाइप्स के स्ट्रोक जो होते हैं फंक्शन करते हैं। एक तो होता है इफेक्टिव स्ट्रोक और second is the second is the recovery stroke. Okay, तो इसी प्रकार से क्या होता है, यूग्लिना में भी इसी प्रकार से मूवमेंट जो है इसके अंदर पाया जाता है। ठीक है, समझ में आ गया। अब इसमें देखिए ये आपको फ्लैजिलर मूवमेंट दिखा रखा है यूग्लिना का कि किस प्रकार से ये एक वेव के रूप में, कि यूग्लिना जो होते हैं ना इसमें सभी फ्लैजिलम जो होते हैं एक साथ वर्क नहीं करते, ये एक वेव के रूप में जो है यूग्लिना मूव करता है। ठीक है, अब इसमें देखिए सेकंड होता है यूग्लिनॉइड मूवमेंट। यूग्लिनॉइड मूवमेंट जो होता है ये पेलिकल जो होती है फ्लेक्सिबल होती है। ठीक है, तो इसमें पेलिकल के फ्लेक्सिबल होने के कारण इसमें यूग्लिनॉइड मूवमेंट जो होता है इसके अंदर पाया जाता है। ठीक है, तो पेलिकल फ्लेक्सिबल होती है तो फ्लेक्सिबल होने के कारण क्या करता है कि यूग्लिना जो होता है ना अपनी बॉडी की शेप में क्या करता है, जैसे करता है ना रिंगलिंग मूवमेंट जो होता है वो इस प्रकार का मूवमेंट जो है ये शो करता है कि अपनी बॉडी में इसमें क्या होता है कॉन्ट्रैक्शन और रिलैक्सेशन, कि अपनी बॉडी को क्या करता है कॉन्ट्रैक्ट करता है, संकुचित करता है और वापस उसको जो है प्री कंडीशन में लाता है। तो इस प्रकार का मूवमेंट जो है क्या कहलाता है, यूग्लिनॉइड मूवमेंट जो है ये कहलाता है। कि सबसे पहले क्या होता है एंटीरियर साइड की तरफ स्मॉल और ब्रॉड हो जाता है, फिर मिडिल पार्ट में होता है, फिर लास्ट में पोस्टीरियर पार्ट जो होता है उसका स्मॉल हो जाता है। ठीक है, और इससे यूग्लिना क्या होता है कि आगे मूवमेंट कर लेता है। समझ में आ गया। ठीक है, और ये मूवमेंट जो होता है यूग्लिना में, इसकी पेलिकल में मायोनीम्स प्रेजेंट होते हैं, तो उन मायोनीम्स के कारण इसमें यूग्लिनॉइड मूवमेंट जो होता है इसके अंदर पाया जाता है। अब ये देखिए कि यूग्लिना में न्यूट्रिशन जो होता है, यूग्लिना मिक्सोट्रॉफिक न्यूट्रिशन इसमें आता है। इसमें एक तो halophytic nutrition and second is the saprophyte nutrition इसमें पाया जाता है। ठीक है, सबसे पहले सॉरी होलोफाइटिक, होलोफाइटिक न्यूट्रिशन में क्या होता है इसमें कि इसमें एमीबा जो ये सॉरी यूग्लिना जो है ये ऑटोट्रॉफिक न्यूट्रिशन प्लांट के जैसे ऑटोट्रॉफिक न्यूट्रिशन ये शो करता है कि ब्राइट सनलाइट में Euglena synthesize its food food from carbon dioxide and water with the aid of chlorophyll. ठीक है, तो ये प्रोसेस क्या कहलाता है, फोटोसिंथेसिस कहलाता है। समझ में आ गया कि फोटोसिंथेसिस के द्वारा ये अपने फूड को स्टोर करता है। फिर इसका जो फूड होता है उसको अपन ने पढ़ा था भी पैरामाइलम प्रेजेंट होता है, इसके अंदर कार्बोहाइड्रेट होता है, तो उसके फॉर्म में इस फूड को स्टोर करके रख लिया जाता है। ठीक है, और ये कहाँ पर पायरेनॉइड बॉडीज जो होती है ना उसके साथ, ठीक है, कि इसके साथ इसको store in the pyrenoid bodies for future use, इसको स्टोर करके रख लिया जाता है। इसके बाद देखिए सेप्रोफाइटिक न्यूट्रिशन होता है कि यूग्लिना जो है सेप्रोजोइक न्यूट्रिशन भी शो करता है, और ये होता है इसमें एब्सेंस ऑफ सनलाइट, कि जब यूग्लिना को अगर जैसे अपन उसको यूग्लिना को डार्क में रख दें तो इसका क्लोरोफिल जो है वो क्या होता है, डिसअपियर हो जाता है। ठीक है, कि Euglena loses its chlorophyll and absorb solution of decaying organic matter by the general body surface. तो it seems that Euglena secrete digestive enzyme that are specially animal like in nature. समझ में आ गया कि इसी न्यूट्रिशन के कारण यूग्लिना को क्या माना गया है, एक एनिमल के रूप में इसको माना गया है। ओके, अब देखिए नेक्स्ट is the respiration, कि यूग्लिना में रेस्पि-, एरोबिक रेस्पिरेशन जो होता है इसके अंदर पाया जाता है, और ये किसके द्वारा कि वाटर में डिजॉल्व ऑक्सीजन जो होती है ना उसके, कि वाटर में डिजॉल्व ऑक्सीजन है उसको डिफ्यूज़न के द्वारा लेता है और कार्बन डाइऑक्साइड को बाहर निकाल दिया जाता है। इसी प्रकार इसमें यूग्लिना जो है उसमें एक्सक्रीशन जो होता है, एमोनोटेलिक ऑर्गेनिज्म है ये, अमोनिया जो है उसको नाइट्रोजनस वेस्ट प्रोडक्ट के रूप में ये बाहर निकालता है या एक्सक्रीट करता है ये। और ये किसके द्वारा किया जाता है कि यूग्लिना एक्सक्रीटिव प्रोडक्ट में also be remove by the contractile vacuole into the reservoir. Okay, समझ में आ गया। In Euglena contractile vacuole is osmoregulatory as well as excretory in function, कि कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल जो होती है एक तो ऑस्मोरेगुलेशन का फंक्शन करती है, बॉडी के बैलेंस को बनाती है और एक्सक्रीशन का भी फंक्शन करती है। ओके, अब देखिए ऑस्मोरेगुलेशन की यूग्लिना जो है किसमें पाया जाता है, इसमें कॉन्ट्रैक्टाइल एपेटस जो होते हैं प्रेजेंट होते हैं ये, और ये इसकी बॉडी के क्या करते हैं, बैलेंस को बनाने का काम करते हैं। ठीक है, समझ में आ गया कि इसकी बॉडी के बैलेंस को बनाने का काम करते हैं कि एक्सेस ऑफ वाटर और नाइट्रोजनस वेस्ट प्रोडक्ट जो होते हैं उनको बॉडी से बाहर रिमूव करने का काम करते हैं। कौन करता है, कॉन्ट्रैक्टाइल वैक्यूल। ठीक है, समझ में आ गया। अब देखिए इसमें रिप्रोडक्शन की, इसमें और इसमें यूग्लिना में सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के कोई एविडेंस इसके अंदर नहीं मिले हैं। इसमें एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन जो होता है इसके अंदर पाया जाता है। एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन इसमें बाइनरी फिशन के द्वारा कि जब फेवरेबल कंडीशन होती है तो Euglena reproduce by longitudinal binary fission, nucleus divide longitudinally into two with the duplication of cytopharynx, reservoir, eye spot, blepharoplast and contractile vacuole. Okay, कि इसके एंटीरियर एंड पर एक कॉन्स्ट्रिक्शन जो होता है इसमें अराइज होता है। ये कॉन्स्ट्रिक्शन जो होता है धीरे धीरे इसकी पूरी जैसे बैकवर्ड जो है बढ़ना शुरू होता है और इसकी बॉडी जो होती है टू डॉटर यूग्लिना में डिवाइड हो जाती है। ठीक है, जैसे इस प्रकार से ये आपको डायग्राम में दिख रहा है कि इसमें देखिए कौन सी ये न्यूक्लियर, ये इसमें न्यूक्लियस न्यूक्लियर बॉडीज में प्रेजेंट है। इसमें ये कॉन्स्ट्रिक्शन जो होता है यहाँ से शुरू होता है कि यहाँ से कॉन्स्ट्रिक्शन डेवलप होता है, ये धीरे धीरे जो होता है बढ़ता है और इसको इसके न्यूक्लियस टू पार्ट्स में डिवाइड होगा और ये टू यूग्लिना का फॉर्मेशन इसके अंदर हो जाता है। ठीक है, अब देखिए इसमें मल्टीपल फिशन और पमेला स्टेज जो होती है इसके अंदर पाई जाती है कि इस प्रकार का जो रिप्रोडक्शन है वो किसमें पाया जाता है, अनफेवरेबल जब कंडीशन होती है ना तब इस प्रकार का रिप्रोडक्शन जो होता है इसके अंदर पाया जाता है, जब यूग्लिना बहुत ज़्यादा एक्टिव नहीं होता है। ठीक है, तो ऐसी कंडीशन में यूग्लिना क्या करता है कि इसके जो फ्लैजिला होते हैं ना उनको डिसअपियर हो जाता है, मतलब और इसकी शेप कैसी हो जाती है, राउंडेड शेप में हो जाता है। और राउंडेड शेप में होने के बाद उसके चारों ओर जो होती है म्यूसिलेजिनियस जो कवरिंग होती है ना, म्यूसिलेजिनियस कवरिंग जो होती है इसके चारों ओर जो होती है बन जाती है, मॉस का सिक्रीशन हो जाता है और म्यूसिलिस सॉरी म्यूसीफेरस बॉडी के द्वारा इसको सीक्रेट किया जाता है। अब इसमें कई लॉन्गिट्यूडनल डिवीज़न जो होते हैं इसके अंदर होते हैं और इसमें सिक्सटीन टू थर्टी टू जो यूग्लिना स्मॉल डॉटर्स जो होती है उनका इसके अंदर फॉर्मेशन होता है और ये कंडीशन जो होती है क्या कहलाती है, पोमेला स्टेज इसको कहा जाता है। ठीक है, समझ में आ गया कि इस तरह की कंडीशन क्या कहलाती है, पोमेला स्टेज कहलाती है। और जब कंडीशन फेवरेबल होती है तो कंडीशन फेवरेबल होने पर क्या होता है कि इसमें जो इसकी सिस्ट होती है वो क्या होती है, वो ब्रेक हो जाती है और उसमें से जितने भी डॉटर न्यूक्लियाई हैं वो यूग्लिना है वो फ्री हो जाते हैं और नॉर्मल यूग्लिना के रूप में वो बिहेव करने लगते हैं। देखिए इस प्रकार से ये जो है ये कहलाता है पोमेला स्टेज कहलाती है। ये इसमें सिस्ट है, इसके अंदर ये म्यूसिलेज है और इसके अंदर यूग्लिना जो होते हैं ये इस प्रकार से होते हैं। ठीक है, समझ में आ गया, समझ में आ गया स्टूडेंट्स? ओके, अब है इंसिस्टमेंट। इंसिस्टमेंट में क्या होता है, usually occur as a protective measure of to tide over adverse environmental condition such a lack of food, oxygen, excessive heat, cold, drought, जो ऐसी कंडीशन होती है ना तो इसमें क्या होता है कि इस प्रकार का रिप्रोडक्शन जो है इसके अंदर पाया जाता है। ठीक है, तो ओके स्टूडेंट्स, आपके चैप्टर कंप्लीट हो गया है। तो अगर आपको इसमें कोई प्रॉब्लम हो तो आप मेरे से पूछिए। Okay, thank you.